ठीक है जी अभी इस लेक्षर में हम देखेंगे किस तरीके से हमने एक पूरे का पूरा आर्किटेक्ट्चर एक ही कोड के अंदर लिखना है और कैसे ट्रेनिंग और वैलिडेशन लॉट्स ओन उन स्मॉल स्केल किस तरीके से मैटर करता है और कितने ही पॉक्स हम चलाएंगे कितनी तेज़े के साथ यह दोनों चीज़े पर्फॉर्म करते हैं गर आपका डेटा सेट छोटा है डाइमेंड पर बड़ी देर लग रही थी और इसको देखेंगे सेकंड़ी एक क्विस्चन आया कि सुपर्वाइजड और अन्सुपर्वाइज मिशीन लर्णिंग हमने देखी ठीक है अब डीप लर्निंग में भी सुपर्वाइजड अन्सुपर्वाइजड है क्या नूरल नेटवर्क के इलावा भी कोई फरेक है simple मैं बात करूँगा कि ये machine learning की ही sub type है जो पहले बात की गई थी अगर machine learning में supervised की बात हो तो machine learning का एक algorithm artificial neural network भी है समझाई बात की using ANN ये भी एक machine learning का ही architecture है लेकिन वो अलग बात है कि deeply ये adapt करता है जैसे gradient boosting है आप ये भी कह सकते है gradient boosting versus ANN आप ऐसा भी कर सकते हैं so you can compare these two models ANN जो है ये machine learning के अंदर ही है वो अलग बात है कि deep learning हम क्यों कह रहे है because of the neural network structure and things involved in the neural network अब जी मैं directly चलता हूँ और आपको इस मिसाल के उपर हम थोड़ी सी गपशप करते हैं फिर हम regression को यहां पर खैर बात करेंगे फिर binary classification की तरफ चलेंगे यह मैंने एक छोटा सा code यहां पर लिखा है tips के data set पर बड़ा familiar data set है अगर आपको नहीं पता तो हम इसको play करके देख भी लेंगे कि कौन सा data set है but on the other side यह है जी tips का data set मैं आपको पहले दिखाओ ही देता हूं ताकि हमारी जो confusion है वो confusion ना रहे और यहां पर tips.head करके यह राजी data set आपके पास total bill है tip है sex, smoker, day, time and size tip का मतलब यह है कि होटलिंग के अंदर dinner, lunch या different time के अंदर किस दिन smoker था या non-smoker, male थी या female उसने कितना bill था और क्या tip दी और साथ में उनका size of table कितना था, कितने लोग आए यह इसका data set का main introduction है हमने इस पर artificial neural network train करना है और हमने predict करना है कुछ चीजें इसमें वो कौन सी चीजें है we will see that हमने tensorflow library ले लिए क्योंके आपको पता है tensorflow से काम करना है C bond ले लिए आपको पता है data set से आना है pandas ले लिए क्योंके you need to use this library to find out के कौन कौन से functions जा रहे हैं या wrangling बगरा के लिए and then you use train test separate from sklearn आप लेबल इंकोडर और scanner scler को use करते हैं to scale the data and encode the data to finally have the data prepared for machine learning or deep learning architecture then हमने early stopping किया अब आपको समझ आगी है ना early stopping क्यों use कर रहे है को मसला तो नहीं है ना यहां पर आपको इसका मकसद यही है कि early stopping का मतलब यह है कि जहां पर सबसे minimal loss था वो वाला उठा के weights and biases model को दे दे ठीक है समझ आगी बागे चले साथ अब यहां पर matplotlib कर लिया to plot the model data हमने load किया कुछ इस तरीके से load dataset tips is equal to sns.load dataset पर चलते ही हमने इसको encode कर लिया यानि के जो categorical के column थे हमने उसे numeric कर दिया then we drop total bill हमने total bill predict करना यहां पर y में तो हमने क्या किया total bill जो है वो predict किया y में इसका मतलब है हमने x में से drop कर दिया यानि के features और target बना दिये by the way x को हम features बोलते है और deep learning के अंदर features और target का लफ्ज बहुत यूज होता है जब आप किसी का data download करते हैं then we split into training and testing set कैसे 80-20 में हमने कर दिया x train x test y train and y test करके you know this better than other people तो अब यहां पे हमने standardized कर दिया train or test को मतलब यह standard scalar use करके ठीक है मतलब जो किसी के unit ज्यादा थे किसी के कम थे हमने उसे standard कर दिया अब अगली चीज़ हमने model को define करना है same वही काम पहला हमने shape दे दी यहां पे input layer आगी यह यह वाले हमारी hidden layer यह हमारी दूसरी hidden layer और यह हमारे पास क्या आगया output layer ठीक है मैंने चॉंसर चॉंसर दोनों में रख दिया just to have a nice idea कि क्या चल रहा है then we use the compile model.compile जिसमें adam and mean squared error को हमने use कि as a loss and optimizer आपको पता है loss and optimizer क्या मैंने पहले भी बताया था और optimize क्या करता है loss को काम करता है बार बार and then we will see क्या बनता है early stopping हमने validation loss को monitor करते हुए patience 10 के हिसाब से की क्योंकि 100 हमने epochs चलाने as I already planned तो उसमें 10 epochs का हमने patience रखा गए यानि 10 epochs और चलने दो अगर को होता है तो वहाँ से ले लो ठीक है फिर हमने restore best weight वो बता दिया के ताके हमारे best weight जो है वहाँ पर restore हो रहे हमने अब model को fit किया वही सारा काम हमने x train y train पर fit किया epochs 100 रखती है batch size 32 कर दिया ताके जो batches and different data के वो use हो and then validation split जो है हमने 0.2 कर रखती है यानि कि 0.2 20% of the data will be used for validation ठीक है फिर हमने early stopping का यहां पर command लगा दी जो हमने object यहां पर बनाया हुआ था राइट अब आगे चलते हैं यहां पर हमने वही चीज plot की जो पहले की थी loss, epochs, training and validation ठीक हो गया मतलब यह कि जब हम इसको run करेंगे हमारे पास plot के अंदर एक करवाएगी validation loss की एक है की training loss then हमारे पास evaluate the model हमने model evaluation के अंदर जाके test loss भी check कर लिया ठीक है तो हमारे पास तीन losses आगे train, validation and then test training loss वो है जो सीखते सीखते हम हुद को different किसम की चीजों से गुजारते हैं और अगर हम ना अंसर दे पहें तो वो loss है validation वो है कि practice exam के थुरू आपका जो loss है then testing वो है जो final exam में आपका जो loss है ठीक है तो यह तीन terms आपको याद रहेंगी अब now I will run this और आप देखेंगे कि यह बड़ी speed से run करेगा reason data set बहुत चोटा है उसकी dimension कम में देखें यह सो एपोक्स जा रहे हैं 13 के बाद वो वहीं पे एक dot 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 continue करके हमें दे रहे सो एपोक्स आए यह हमारे पास training and validation आगी ठीक हो गया अब यहाँ पे क्या चल रहा है आप मुझे बता सकते हैं कि यहाँ पे best number of epochs कौन सा है जिसके बाद smoothness चल रही है सभी का जवाब मिलता जुलता है ठारा बीस ठारा बीस ठीक हो गया अब चलें वो ही काम करते हैं हम दुबारा से मैं epochs यहाँ पे रखता हूँ पच्छिस जस्टु हैवन आइडिया लोजना आपको ऐसी कर्व मिल गी लेकिन हमारा मकसद ऐसी कर्व लेना नहीं हमने थोड़ा सा आगे जाना है यहाँ से पता तो चल गया कि यह last है लेकिन इस से आगे क्या है क्या यह दुबारा उपर जाता है यह नहीं जाता है अब मैं यहीं पे 200 करता हूँ epochs किदर गए 250 कर देते हैं क्योंकि इस स्पीड से काम कर रहा है तो वी कन यूज डिफरेंट epochs नंबर यहां पर यह चल रहा है चेक करें लॉस जो है वो कोई फरग नहीं पर रड़ा उसको भीस के बाद इसका मतलब यह है कि एक ऐसा पॉइंट आता है जहां पर लॉस कम होना जो है वो रुक जाता है या बहुत मिनिममम चेंजिस आती है वो होता है आपका फाइनल नंबर ओफ इपोक्स जहां से आप अंदाजा कर सकते हैं कि आपको कितने इपोक्स चाहिए एक तो यह तरीका का रहा है कि आप ट्रेनिंग वैलिडिशन और टेस्टिंग लॉस वगारा चेक करके उस तरीके से कर्व की बेस पर देखें कि लॉस कहां पर आ रहा है ठीक है अगर मैं इसी को किसी एक ऐसे पॉइंट पर रोख दूँगा हजार इपोक्स चलाने के बाद भी जो कॉल बैक फंक्शन है वो यह करेगा बीस जहां पर स्टार्टिंग में बहुत कम लॉस आया है वो हमें उठा के देगा सिंपली उसको पता लगया मेरा काम खतम हो गया चलो आप लोग बाखी करते रहो जो करने नेक्स तिंग इस हमारे पास टेस्टिंग लॉस भी आ रहा है टेस्ट लॉस जो है ठीक है वो हमारे पास आ रहा है 43.43 यहां पर यह वाला लॉस है हमारा ट्रेनिंग लॉस 28.something 46.something is validation loss and test loss is 43 इसका मतलब है ट्रेनिंग के दुरान जो हमारे पास 28 लॉस था वो कम दे रहा था हमें ट्रेनिंग के दुरान जब हमने validation की base पर देखा तो 46 के करीब-करीब था इसका मतलब यह है कि 23 से 24, 25, sorry 28 से onward 46 के दरमयान दरमयान आपका test loss रह सकता है keep in mind this can be an analogy जो आपको future में काम आ सकती है अब अगली चीज़ यह है कि यह क्यों नहीं loss improve हो रहा इपॉक्स ज्यादा करने से एक myth है जी data scientist के दिमाग में खास तोर पर deep learning के जो engineers है वो यह कहते हैं जो beginners हैं मैं advanced level की बात नहीं कर रहा है वो कहते हैं कि यार deep learning का algorithm लगाओ सब कुछ फिट हो जाता है क्यों जी google तो use कर रहा है उनको यह नहीं पता कि deep learning का algorithm उनका कहने का मकसद यह है कि ज्यादा neural networks लगाओ तो आपका data जो है वो जबरदस्त हो जाता है but it doesn't work like that ज्यादा neural network लगाने से या ज्यादा epochs बढ़ाने से आपका काम नहीं बढ़ता हम दोनों analogies use करते हैं हमने epochs यहां पे रखा 250 इसको मैं 100 पे वापिस ले आता हूँ अब दूसरा गाम हम यह करने वाले हैं जो हमारे पास hidden layers थी मैं एक को यहां पे comment आउट करता हूँ ठीक है लेट सी क्या फराइक पड़ते हैं चेक करें क्या हुए समझ लगी है क्या हुए लॉस बीस इपाक्स पे यूनिफॉर्म नहीं हुआ झाव वी एफ चैंज दन नंबर ओफ इपाक्स अब वो कितने रखने हम वी बिल सी नौ मैंने सो लगाय थे सो कम पड़ गए तो मैं तीन सो लगा देता हूँ लेट सी नौ समझ आ रही है किस चीज की बारे में बात हो रही है अब हमने इन कर्व को पढ़ना भी है सो मैं आपको सिरफ आइडिया दे रहा हूं कि कर्व हमें क्या क्या बता रही है यहां पर कितने नंबर ओफ एपॉक्स बैस्ट बैठे हैं जी तगरीबन 70-80 के करीब हंडड़ भी कह सकते हैं नो प्रॉब्लम एक हिड़न लेयर आपका कितना काम बचा रही थी तकरीबन 60-70 इपॉक्स का इट्रेशन का जारी बात है कि एक इट्रेशन हैवी पढ़नी थी तब लेकिन ऑन दी अधर साइड आपका जो डेटा है वो दो इडन लेयर के साथ कुछ ऐसा काम देता है मैं दुबारा से चलाता हूँ अब बीस इपॉक्स वर्सिस एटी इपॉक्स अब एक काम जो हमने नहीं देखा वो यह था कि एक लेयर को रोकने से हमारे पास जो लॉस है वो मिनिममम कितना आया है ट्रेनिंग वैलिडेशन और टेस्टिंग तीनों अठाइस च्यालिस और तर्तालिस तीना वैलियूस लेट्स सी यहां पर असी इपॉक्स च्वालिस यहां पर आ रही है च्वालिस ही यहां पर है जो लॉस हमारा वैलिडेशन स्वरी है कर रही है कंप्यूटिशन कम कर रही है ठीक हो गया एफिशेंट है मतलब जो काम देर से होना है वह जल्दी हो रहा है आर्किटेक्चर बैटर्स यही चीज मैंने आपको समझानी थी कि जब आप हिडल लेयर दो यूज करते हैं तो बीस इपॉक्स हैं अब एक और काम करते हैं आपके दिमाग में ज़रूर यह काम फशा होगा कि अगर तीन कर लें तो लेस्ट ट्राइट वन मैं इसको रण करता हूं पीस और असी इपॉक्स हैं हमारे पास पिछली दफ़ा दस और लुक इंटु दे बंप्स यहां पर आके वो खुद कंफ्यूज होगा बढ़ना है कम होना बढ़ना है कम होना बढ़ना है कम होना ना इस स्मूथ हीर तो इसका मतलब यह अर्किटेक्चर अच्छी बना के आप अपना एफिशेंटली विद गुड एकुरेसी काम कर सकते हैं अभी भी 47-46 के के करीब है अगर आप गोर करें 46-28 वही चीज़ें चल रही है बट ऑन दी अधर साइड हमारे पास एक रिजल्ट आ रहा है एक और काम चेक करें आप के हमारे पास 64 पर जाकी इपॉक रुक गया है क्यों क्यों रुक गया इंप्रूव्मेंट नहीं हो रही कॉल बैक की वज़ा से समझ पर मैं इसी को कॉल बैक फंक्शन के अंदर जाके अर्ली स्टॉपिंग के उपर पेशेंस को मैं दो कर देता हूं कीप इन माइंड दा नंबर हमारे पास 64 पर रुखा था यह मैंने अब दो कर दी है उसको पेशेंस को वह आई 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 वाला पेशेंस वह वाला इसका मतलब यह है तकरीबन आपके जो चले हैं चाली सीपॉक्स चले 38 आपको प्रॉपर वैलियू दे रहे हैं दो के उपर वह इंप्रूव नहीं होई तो हमने चालीस पर होग था समझ आई कॉल बैक फंक्शन की के नहीं हमारे पास मीनिमम वैलिडेशन लॉस एक जगह पर आया और वह दो इपोक्स के दर्मियान इंप्रूव नहीं था हुआ चैलिस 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 कुछ वैसे चल रहा था हमने का यहीं पर रोग दो बस खतम सारे एक को जैने अब अगर यह आपका पेशन्स नंबर बड़ा होगा ना तो आपका रिजल्ट एकूरेट होगा समझ आई कोई के नहीं आई में बंप जो है यहां पे आ रहा है लेकिन यह कम हो रहा है भी अट यहीं पर बात खतम नहीं होगी 12-13 पे यह स्टिल इस गुइंग डाउं लेकिन विद लेस पेस कॉल बैक फंक्शन उस पेस को भी काउंट करता है यहां पे ठीक है अब इसको मैं पेशन्स को करता हूँ 20 और 64 से ज्यादा चलेंगे यहां और की बात है 73 सही है तो इसका मतलब है 73 इपॉक्स आपका बेस्ट नंबर है अगर आप थोड़ा सा आपकी लेस कम्प्यूटेशन आप बारहां भी यूज़ कर लें तो काम आपका हो जाएगा लेकिन 73 आपको वो पॉइंट में जो एकुरेसी बढ़ती है न वो देगा को समझ आरी बात की deep learning architecture की मुझे लग रहा है मैं रुहों रुहों वाली बातें कर रहा हूं but on the other side I think you should learn these techniques मैंने अभी तीन लेयर की थी तो इतना कुछ सीखने को मिल रहा है let's add up another one और इसको मैं करता हूं अब सभी को आठ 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 पर करते हैं बलके पहले 64 पर चलाते हैं फिर हम इसको आठ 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 पर चलाएंगे अब हमने लेयर्स का पता लगा लिए कि लेयर्स इफेक्ट करती है हमारे पास चेक करें बंस आ रहे हैं क्यों आ रहे ह है हमारे पास जो नंबर है ना इस वकत 57 नंबर है चार लेयर का और इपॉक्स यहां पर यह हैं 43 हमारे पास टेस्ट लॉस है 48 और 23 यहां पर चलो जी अब एक काम मैं करने लगा हूं यह वाला जो है ना काम आठ आठ नियूरॉन्स की हम हिड़न लेयर्स बना रहे हैं मतलब आठ गुना कम कर दिया मैंने अब आप देखेंगे क्या होता है देख रहे हूं वही आर्किटेक्चर एंड नियूरल नेट्वर्क की सिरफ हमने नंबर अफ नियूरॉन्स चेंज किया है 190 पे चला गया इपॉक जो question था ना आपका कि क्या ये matter करता है कि hidden layers कितनी बनानी है कम बनानी ज्यादा बनानी है जितनी आप good डालेंगे उतना मीठा होता जाएगा यानि जितने neurons आप बढ़ाते जाएंगे hidden layer में उतनी अच्छी competition होगी लेकिन एक point होगा कि फिर neurons जो हो कम करना start कर देंगे हमने zero से start किया single layer double layer triple layer four layers फिर हमने neurons के तदाद कम की वो भी देख लिया अगर आप उसको ज्यादा करेंगे आप वो भी देख सकते हैं बट ये सब कुछ होता है आपके resources के उपर अगर system आपका अच्छा नहीं है तो please don't use क्यों नहीं यूज करना आप imagine करें 6 million rows का data हो आपके पास आप क्या करेंगे diamond ने मतमरवाई हुई थी यहां पे मेरी data ने diamond 54,000 rows का है सोई पॉक में चला रहा था वो ऐसे चल रहा था जैसे चांदगाड़ी चल रही होती है तो we need to find a way out के किस तरीके से आपने काम करना है और कैसे आपने architecture को develop करना है मैं सिरफ 56,000 की बात कर रहा हूं just think about one million rows क्या हाल करेंगी वो एक epoch पे ठीक है तो इस वज़ा से deep learning architecture के लिए you need best resources ठीक हो गया मैं यहां पे recording को stop करता हूं again कर दो